हेलो एवरीवन, मिशन ज्ञान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं दिनेश चौधरी। पिछली जो क्लास थी, पिछली क्लास में अपन ने कृत्रिम दूध के बारे में, आर्टिफिशियल Milk के बारे में पढ़ा था और उसके साथ साथ अपन दूध की जो प्रोसेसिंग होती है उसका संसाधन के बारे में पढ़ा था कि कैसे उसको स्टोरेज किया जा सकता है, किस टेम्परेचर पे उसको कितने समय तक उसको स्टोरेज किया जा सकता है, उसके बारे में अपन ने चर्चा कर ली थी। आज के जो टॉपिक है, आज के टॉपिक में अपन चर्चा करेंगे Milk क्या होता है और कितने प्रकार का Milk होता है और Milk से किस किस प्रकार के प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं और इससे बने जो सह उत्पाद होते हैं उनके बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो चलिएगा देखते हैं। सबसे पहले आज अपन दूध, दूध के बारे में अपन चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले देखिएगा दूध कहते किसे। एक या एक से अधिक अच्छी तरह पोषित व रक्षित स्वस्थ पशु के अयन का ताजा एवं स्वच्छ स्राव, जिसमें ब्याने से 15 दिन पूर्व तथा ब्याने के 5 से 7 दिन तक के स्राव को सम्मिलित नहीं किया जाता। कहने का मतलब यह है कि ब्याने से 15 दिन पूर्व अपन दूध निकालना बंद कर देते हैं और ब्याने के 5 से 7 दिन बाद तक क्या मिलता है अपन को, खीस मिलता है। उसके बाद जो उसके आयनों से होने वाला जो व्हाइट लेटेक्स होता है उसको अपन क्या कह सकते हैं भैया, दूध कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं उसको अपन, दूध कह सकते हैं कि पशु के आयनों से ब्याने के 15 दिन पूर्व और ब्याने के 5 से 7 दिन बाद स्रावित होने वाला सफेद रंग का जो लेटेक्स होता है उसको अपन क्या कहते हैं, दूध कहते हैं। क्लियर बताया जा सकता है अच्छी तरीके से, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। दूसरी चीज, दूध किसको कहेंगे, उसमें कुछ ऐसे लिमिटेशन आ जाती है कि उसमें वसा भी होना जरूरी है, उसमें एसएनएफ भी होना जरूरी है, तब उसको अपन एक दूध का रूप दे सकते हैं। अगर उनका जो संतुलन है वो अगर खराब हो गया तो उसको अपन क्या नहीं कह सकते, दूध नहीं कह सकते। देखिएगा दूध में न्यूनतम वसा 3.25% होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए, 3.25% उसमें क्या होनी चाहिए, वसा की मात्रा होनी चाहिए, अन्यथा वो दूध नहीं कहलाएगा। क्लियर। तीसरी बात, वसा रहित ठोस पदार्थ जिसको अपन क्या बोलते हैं, एसएनएफ। क्या बोला जाता है, एसएनएफ की मात्रा 8.5%। आप कभी भी डेयरी पे दूध जाने देने जाते हो तो आपको दो चीजें नोट की करवाई जाती है, एक तो उसमें फैट वसा और दूसरी उसमें एसएनएफ, आपको जो वसा रहित ठोस पदार्थ होता है उसके बारे में आपको बताया जाता है। क्लियर। चलो आगे अपन बात करते हैं राजस्थान में दूध के वैधानिक मानक की अपन बात कर लेते हैं। राजस्थान में दूध के वैज्ञानिक मानक इस प्रकार है। गाय के दूध में वसा 3.5%, एसएनएफ 8.5%। गाय के दूध की बात कर लेते हैं तो उसमें जनरली जो फैट होता है वो 3.5% होता है और वसा रहित जो ठोस पदार्थ होता है, सॉलिड not fat जिसको अपन कहते हैं, वो कितना होना चाहिए भैया, 8.5%। वो तो हो गया अपने किसका दूध, गाय का दूध।
भैंस के दूध की मैं बात कर लेता हूं तो उसमें वसा लगभग एवरेज अगर बात करें 6.07। वैसे तो जो भदावरी नस्ल होती है, भदावरी नस्ल का जो दूध होता है उसमें 13% तक वसा पाई जाती है, सबसे ज्यादा वसा पाई जाती है। लेकिन अगर जनरली किसी भैंस की बात कर लेते हैं तो उसके दूध में जो वसा की मात्रा होती है वो कितनी होती है भैया? 6.07%। और SNF solid not fat की बात कर लेते हैं, वसा रहित ठोस पदार्थ की बात कर लेते हैं तो वो कितना होता है उसमें भैया 9% निर्धारित किए गए हैं। तो आपको ध्यान रखिएगा, गाय के दूध में वसा 3.5 और एसएनएफ होते हैं 8.5। दूसरी बात, भैंस के दूध में वसा 6.07 और एसएनएफ कितने हो जाएंगे? 9% बताया जा सकता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूं, देखिएगा दूध में कौन कौन से अवयव पाए जाते हैं, कि उसमें क्या क्या मिला हुआ होता है, वसा कितनी होती है, कार्बोहाइड्रेट कितनी होती है, प्रोटीन कितनी होती है, उसमें जल कितना होता है, उन सभी अवयवों को मिश्रण जो होता है उसको अपन दूध कहते हैं। तो दूध में अपन देख लेते हैं सबसे पहले जल। पहला जो उसमें अवयव पाया जाता है, कंपोनेंट्स पाया जाता है, वो कौन सा होता है? कंपोनेंट्स ऑफ Milk की अपन बात कर लेते हैं। तो पहला सबसे ज्यादा पाया जाने वाला जो कंपोनेंट होता है वो क्या होता है? अपने जल होता है। दूध में सर्वाधिक मात्रा में वह मुख्य अवयव क्या होता है? अपना जल होता है। अन्य अवयव अवयव के वाहक का कार्य करता है, मतलब अपन कह दे कि परिवहन का जो कार्य करता है वो कौन करता है? जल। जैसे कार्बोहाइड्रेट पहुंचाना है, प्रोटीन पहुंचानी है, फैट पहुंचाना है, तो उसके परिवहन का जो कार्य करता है बॉडी में वो कौन करता है? दूध में अपने जल करता है। क्लियर। मात्रा, इसकी जो दूध में मात्रा होती है 80 से 90%। दूध में 80 से 90% तो क्या पाया जाता है भैया? जल ही पाया जाता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूं, देखिएगा आगे आ जाता है अपने वसा। आगे क्या है? वसा। दूध का सबसे अधिक घटने और बढ़ने वाला परिवर्तनशील अवयव। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दूध का सबसे ज्यादा परिवर्तनशील अवयव कौन सा है, तो भैया कौन सा है? फैट। कौन सा है? फैट, वसा। वसा एक अवयव, ऐसा अवयव है जो सबसे ज्यादा घटने और बढ़ने वाला होता है, इसकी मात्रा कम भी हो जाती है और ज्यादा भी हो जाती है। तो ये इसका ध्यान रखना है कि दूध में सबसे ज्यादा घटने व बढ़ने वाला अवयव होता है, तो वो कौन सा होता है भैया? वसा। क्लियर। दूध में वसा निलंबन, निलंबन या बोले तो छोटी छोटी गोलिकाएं, आपने देखा होगा छोटी छोटी गोलिकाएं, जब अपन बाल्टी में दूध निकाल कर लाते हैं तो आपने देखा होगा ऊपर छोटी छोटी गोलिकाओं के रूप में घी सा जमा हो जाता है, वो क्रीम सा जमा हो जाती है, वो एक क्या होता है? फैट होता है। क्लियर। गोलिकाओं के रूप में सस्पेंशन में पाई जाती है। क्लियर, इंपॉर्टेंट है। वसा निलंबन, इमल्सन, इसको अपन क्या बोल सकते हैं? पाइस या इमल्सन बोल सकते हैं, या फिर सस्पेंशन भी इसको बोला जा सकता है। ओके, गोलिकाओं के रूप में क्या पाई जाती है भैया? अपने वसा पाई जाती है। दूध में वसा विटामिन ए, डी, ई और के का अच्छा स्रोत होता है। दूध में इसके अतिरिक्त कौन कौन से विटामिन पाए जाते हैं भैया? ए, डी, ई, के। जो अपन बात कर लेते हैं जल विलय नहीं होते, वो क्या होते हैं भैया? वसा विलय विटामिन होते हैं। ये वसा में घुलने वाले विटामिन होते हैं, जल में घुलनशील नहीं होते, ठीक है। तो ए डी के, ठीक है, ये चार प्रकार के विटामिन अपने दूध में पाए जाते हैं। अगली मैं बात कर लेता हूं, मानव दूध में 3.7% वसा पाई जाती है। कितनी वसा पाई जाती है भैया? मानव के दूध में 3.7% वसा पाई जाती है। एक ग्राम वसा से 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास एक ग्राम फैट है और एक ग्राम फैट से आपको एनर्जी लेनी है तो आपको कितनी एनर्जी मिलेगी भैया? 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा आपको प्राप्त होगी। दूसरा आपको पूछा जा सकता है ह्यूमन जो Milk होता है उसमें कितने परसेंट वसा पाई जाती है, तो ह्यूमन Milk में 3.7% वसा पाई जाती है। बताया जा सकता है आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट मैं बात करता हूं, देखिएगा प्रोटीन। प्रोटीन की बात करें तो दूध में प्रोटीन पाइस या कोलाइडल के रूप में पाई जाती है, कोलाइडल या पाइस के रूप में पाई जाती है। दूध में तीन प्रकार की प्रोटीन होती है, सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा पाई जाने वाली प्रोटीन होती है कैसीन। दूध की मेनली जो प्रोटीन होती है, अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाए कि दूध में पाए जाने वाली प्रोटीन तो कौन सी होती है? केसिन प्रोटीन होती है। और अगर तीनों दे दे, एल्बुमिन और ग्लोबुलिन प्रोटीन भी दे दिए जाए, ठीक है, लैक्टो ग्लोबुलिन और लैक्टो एल्बुमिन तीनों प्रोटीन दे दे तो उपरोक्त सभी आपको बताना है। लेकिन अगर सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाने वाली प्रोटीन है तो केसिन प्रोटीन होती है, जो आपके नाखून में भी पाई जाती है, आपके बालों में भी पाई जाती है। तो सबसे ज्यादा दूध में पाई जाने वाली प्रोटीन कौन सी होती है? केसिन प्रोटीन होती है, जो लगभग 80% पाई जाती है। उसके बाद लैक्टो एल्ब्यूमिन और लैक्टोग्लोबुलिन प्रोटीन होती है, वो 20% दूध में पाई जाती है। बताया जा सकता है, आराम से आप सभी बता सकते हो। दूध का जो सफेद रंग होता है वो केसिन प्रोटीन के कारण होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन भी है कि दूध का सफेद रंग किसके कारण होता है भैया? केसिन प्रोटीन के कारण। दूध में हल्का पीलापन होता है गाय के दूध में, वो कैरोटीन के कारण होता है। किसके कारण? कैरोटीन के कारण बताया जा सकता है। क्लियर? तो दूध का सफेद रंग केसिन प्रोटीन के कारण होता है भैया, बता सकते हैं आराम से। नेक्स्ट देखिएगा, आगे अपन बात करें, एक ग्राम प्रोटीन से चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। कितनी होती है भैया? चार किलो कैलोरी। वसा से अपन ने ऊर्जा बताई थी कितनी प्राप्त होती है? नौ किलो कैलोरी। एक ग्राम वसा से आपको नौ किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है और एक ग्राम प्रोटीन से आपको चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। दूध में केसिन की मात्रा दो से तीन पॉइंट पांच प्रतिशत पाई जाती है। दूध में केसिन की मात्रा कितनी होती है भैया? दो से तीन पॉइंट पांच प्रतिशत पाई जाती है। ओके, गाय के दूध में 3.5 प्रतिशत, भैंस के दूध में 3.6 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। टोटल अगर ओवरऑल प्रोटीन की बात करें तो गाय का जो दूध है उसमें 3.5 परसेंट होती है और भैंस के दूध में हल्की सी ज्यादा कितनी 3.6 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। ओवरऑल सारी प्रोटीन की बात कर लेते हैं तो दूध में प्रोटीन का निर्धारण जेल्डोल विधि किया पाइनस विधि के द्वारा किया जाता है। कौन सी विधि के द्वारा? आपको सिर्फ नाम पूछे जाते हैं, या तो जेल्डोल विधि या फिर पाइनस विधि के द्वारा दूध में प्रोटीन का निर्धारण किया जाता है। बताया जा सकता है कि दूध में प्रोटीन का निर्धारण करने के लिए जेल्डोल विधि या पाइनस विधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा आगे कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट की बात कर लेते हैं तो इसको दुग्धम शर्करा या दुग्ध शर्करा या लैक्टोज भी कहा जाता है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो दूध में पाया जाता है वो शर्करा के रूप में, और कौन से शर्करा के रूप में पाया जाता है? लैक्टोज शर्करा के रूप में पाया जाता है। दूध का सबसे कम घटने व बढ़ने वाला अवयव, ध्यान रखना, सबसे ज्यादा घटने और बढ़ने वाला अवयव वसा, सबसे ज्यादा ज्यादा घटने व बढ़ने वाला अवयव कौन सा था भैया? वसा। और सबसे कम घटने और बढ़ने वाला अवयव कौन सा है? अपना ध्यान रख लीजिएगा, कौन सा है भैया? अपना लैक्टोज, लैक्टोज या इसको बोले तो शर्करा। ओके, ये सबसे कम घटने व बढ़ने वाला अवयव है। ओके, बताया जा सकता है कार्बोहाइड्रेट कह दो या इसको लैक्टोज कह दीजिएगा। इसके कारण दूध मीठा होता है। शर्करा स्वीट है भैया, शर्करा तो वैसे ही स्वीट होती है, ठीक है। ये घोल सॉल्यूशन के रूप में पाया जाता है, ध्यान रख लीजिएगा। वसा, वसा तो पाई जा रही थी अपने निलंबन के रूप में, मेनली याद रखना निलंबन, ठीक है, निलंबन प्रोटीन पाइस के रूप में, किस रूप में? पाइस के रूप में। और अपना जो बात कर लेते हैं किसकी, शर्करा की, तो शर्करा सॉल्यूशन या घोल के रूप में, किसके रूप में? घोल के रूप में पाई जाती है। इन अवयवों का आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। वसा किस रूप में? निलंबन या इमल्सन के रूप में पाई जाती है, गोलिकाओं के रूप में पाई जाती है। दूसरा अपन बात करें प्रोटीन, तो प्रोटीन अपने पाइस के रूप में पाई जाती है। फिर अपन बात कर लेते हैं शर्करा, तो शर्करा दूध में घोल के रूप में पाई जाती है। बताया जा सकता है अच्छी तरीके से। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। अपन ने बताया एक ग्राम वसा आप प्रयोग कर रहे हो तो आपको नौ किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होगी। अगर आप एक ग्राम प्रोटीन ले रहे हो तो आपको चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होगी। अगर आप एक ग्राम प्रोटीन वो सॉरी कार्बोहाइड्रेट ले रहे हो तो आपको चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होगी। क्लियर बता सकते हैं। आगे देखिएगा, एक मानव दूध में 6.98% दुग्धम, और दुग्धम को यहां क्या कह सकते हैं अपन, लैक्टोज। क्या कह सकते हो, लैक्टोज पाया जाता है। कितना पाया जाता है भैया? एक मानव दूध में 6.98% दुग्धम या लैक्टोज पाया जाता है। सामान्यतः दूध में औसतन 4.5 से 4.8% लैक्टोज पाया जाता है। कहने का मतलब ह्यूमन या जो मानव का दूध होता है वो सबसे मीठा दूध होता है, कह सकते हो आप, सबसे मीठा दूध होता है। और गायों की बात कर ले तो सबसे मीठा दूध अपन ने नस्लों में पढ़ा था, साहिवाल का सबसे मीठा दूध होता है। लैक्टोज बोल दो या इसको दुग्धम बोल दो, लैक्टोज का ही दूसरा नाम क्या दे रखा है यहाँ पे, दुग्धम दे रखा है। दुग्धम एक द्विशर्करीय है, कहने का मतलब ये ग्लूकोज और गैलेक्टोज से मिलकर बना होता है। जो लैक्टोज होता है वो किस किस से मिलकर बनता है भैया? Glucose, glucose plus galactose, glucose plus galactose बराबर क्या बनाते हैं भैया? लैक्टोज। क्या बनाते हैं? लैक्टोज। ग्लूकोज का आपको सूत्र पता है ही, नीचे लिख रखा भी होगा, सी सिक्स एच ट्वेल्व है O six plus C six H twelve है ओ सिक्स, ठीक है। ये दो ग्लूकोज के अणु मान लीजिएगा या गैलेक्टोज मान लीजिएगा, ये मिलेंगे और मिलके किसका निर्माण करेंगे? ये लैक्टोज का निर्माण करेंगे। सी ट्वेल्व है एच ट्वेंटी वन और ओ इलेवन प्लस बाहर क्या निकल जाएगा? जल निकल जाता है। ओके, बना सकते हैं आराम से। तो ये लैक्टोज शर्करा किस किस से बनकर मिली होती है भैया? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से मिलकर क्या बनता है? लैक्टोज बनता है। ओके, आगे अपन बात करें विटामिन। देखो दूध में विटामिन की बात कर लेते हैं तो दूध में सबसे ज्यादा जो विटामिन पाया जाता है वो कौन सा पाया जाता है? Vitamin A. वैसे तो सबसे ज्यादा विटामिन माना तो अपने पालक, गाजर और आम में पाया जाता है, पीले फलों में सभी में विटामिन पाया जाता है और दूध में भी विटामिन होता है। उसके बाद विटामिन बी टू, डी, ई व के भी इसमें पाया जाता है। ओके, सी इसमें अनुपस्थित होता है। बिल्कुल सही बात है, दूध में सी जो विटामिन होता है वो अनुपस्थित होता है, विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता। जल विलय विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी, बी और सी ये दोनों जल में विलय होते हैं और वसा में विलय होने वाले ए डी ई के अडेक, ठीक है, बी और सी जल विलय है और वसा में विलय होने वाले ए डी ई के, ये भी अपन अच्छी तरीके से आपको पता होना भी चाहिए, इसके बारे में भी विटामिन भी आपको पूरे पढ़ा देंगे दिन, ठीक है। चलो तो ये हो गए विटामिन। विटामिन के बाद बात कर लेते हैं खनिज लवण या मिनरल्स की। तो कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं और कितनी कितनी मात्रा उनकी पाई जाती है। देखिएगा दूध में इनकी मात्रा एक प्रतिशत से भी कम होती है, जीरो पॉइंट सात से जीरो पॉइंट नौ प्रतिशत दूध में क्या पाए जाते हैं? खनिज लवण पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं। दूध में सर्वाधिक मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है, बिल्कुल सही बात है, जो हड्डी निर्माण व विकास में सहायक होता है। कैल्शियम में आपको पता है जरूरत होती है किसमें, हड्डियों की मजबूती को बनाए रखने के लिए। और ये किस रूप में पाए जाते हैं तो इनकी भी मैं बात कर लेता हूं, तो घोल के रूप में पाए जाते हैं। दूध में फेरस या आयरन नगण्य मात्रा में होता है। फेरस या आयरन की बात कर लेते हैं तो बहुत ही कम मात्रा में दूध में पाया जाता है। क्लियर।
नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा एंजाइम किण्वन। एंजाइम किण्वन की मैं बात कर लेता हूं तो दूध में lipase, lactase, amylase, peroxidase, peroxidase, phosphatase, esterase, protease एवं हाइड्रोजिनेज आदि एंजाइम पाए जाते हैं। एज पीछे लग गया मतलब एंजाइम पाए जाएंगे, ठीक है। लाइपेज दोबारा सुन लीजिएगा, lactase, amylase, peroxidase, phosphatase, esterase, protease और हाइड्रोजिनेज आदि एंजाइम दूध में पाए जाते हैं। तो दूध के अवयव आपको पता चले। सबसे पहले अपन ने पढ़ा वसा, वसा के बाद प्रोटीन, प्रोटीन के बाद अपन ने पढ़ा क्या, विटामिन, विटामिन के बाद खनिज लवण पढ़ लिया, खनिज लवणों के बाद एंजाइम पढ़ लिया, और सबसे पहले सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाला अवयव अपन ने क्या पढ़ा था, जल पढ़ा था। ओके, बताया जा सकता है अच्छी तरीके से। चलिएगा आगे अपन बात करते हैं दूध का संगठन, दूध में क्या क्या होता है और किसके दूध में क्या क्या पाया जाता है। देखो गाय के दूध की बात कर लेते हैं तो गाय के दूध में छियासी पॉइंट इकसठ परसेंट तो जल पाया जाता है। कितना पाया जाता है भैया? गाय के दूध में छियासी पॉइंट इकसठ परसेंट जल पाया जाता है। कुल ठोस भाग इसमें होता है कितना, तेरह पॉइंट उन्नीस परसेंट। कितना होता है, तेरह पॉइंट उन्नीस परसेंट। अगर इसमें एसएनएफ की बात कर ले, सॉलिड नॉट फैट, अगर वसा रहित ठोस पदार्थ की बात कर लें तो वो इसमें कितना होता है भैया, नौ पॉइंट पच्चीस परसेंट। गाय के दूध में वसा की बात कर लेते तो तीन पॉइंट पांच से लेकर अपन को बात करें तो चार पॉइंट चौदह प्रतिशत के आसपास क्या पाई जाती है, उसमें वसा पाई जाती है। तीन पॉइंट पांच एवरेज वसा होती है। ओके, फिर बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रोटीन। तो प्रोटीन की बात करें तो दूध में तीन पॉइंट अट्ठावन परसेंट क्या पाया जाता है भैया, प्रोटीन पाया जाता है। किसके में, गाय के में। फिर गाय के दूध में कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट किस रूप में पाया जाता है, आपको बताया था अभी, लैक्टोज शर्करा के रूप में। किसमें पाया जाता है, लैक्टोज शर्करा के रूप में, और कितना होता है, चार पॉइंट नौ छह परसेंट पाया जाता है। आगे बात कर लेते हैं गाय के दूध में खनिज पदार्थ, तो कौन कौन से पाए जाते हैं, कैल्शियम और फास्फोरस पाए जाते हैं, और कितना पाया जाता है, जीरो पॉइंट सात परसेंट पाए जाते हैं। फिर बात कर लेते हैं भैंस, तो देखो भैंस के दूध में पानी कम होता है क्योंकि जाड़ा होता है उसका दूध, बयासी पॉइंट छिहत्तर परसेंट तो भैंस के दूध में क्या होता है भैया, जल होता है। फिर बात करें सत्रह पॉइंट चौबीस परसेंट उसमें क्या होता है, कुल ठोस पदार्थ होता है। उसमें बात करें तो नौ पॉइंट छियासी परसेंट तो उसमें क्या होता है, वसा रहित ठोस पदार्थ होता है, और सात पॉइंट तीन आठ परसेंट उसमें वसा पाई जाती है। छह पॉइंट जीरो नौ से लेकर सात पॉइंट तीन आठ तक वसा भैंस के दूध में पाई जाती है। तीन पॉइंट छह प्रतिशत उसमें प्रोटीन होती है, पांच पॉइंट चार प्रतिशत उसमें लैक्टोज शर्करा या कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, और जीरो पॉइंट सात आठ प्रतिशत उसमें क्या पाया जाता है भैया, अपने बात कर लेते हैं तो खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। फिर बात करें अपन भेड़ की, तो भेड़ के दूध में जो जल की मात्रा होती है वो अस्सी पॉइंट इकहत्तर परसेंट होती है। कितना होता है भैया? अस्सी पॉइंट इकहत्तर परसेंट, जिसमें उन्नीस पॉइंट उनतीस परसेंट क्या पाया जाता है भैया? कुल ठोस पदार्थ पाया जाता है। और इस कुल ठोस पदार्थ में से एसएनएफ पाया जाता है ग्यारह पॉइंट तीन नौ परसेंट, सात पॉइंट नौ परसेंट उसमें वसा पाई जाती है, पांच पॉइंट दो तीन परसेंट उसमें प्रोटीन पाई जाती है, चार पॉइंट आठ एक प्रतिशत उसमें क्या पाई जाती है? कार्बोहाइड्रेट, और जीरो पॉइंट नौ जीरो परसेंट उसमें क्या पाया जाता है? खनिज पदार्थ पाया जाता है। बताया जा सकता है। ऐसे ही बकरी की बात कर लेते हैं तो बकरी के दूध में सत्यासी प्रतिशत तो क्या होता है? पानी होता है, तेरह परसेंट उसमें ठोस पदार्थ होता है, जिसमें से वसा रहित ठोस पदार्थ या सॉलिड not fat SNF की बात कर लेते हैं तो सात पॉइंट पिचहत्तर परसेंट होते हैं। वसा की बात करें तो चार पॉइंट पच्चीस परसेंट क्या होती है? बकरी के दूध में वसा पाई जाती है। फिर आगे बात कर लेते हैं तो प्रोटीन उसमें तीन पॉइंट पांच दो परसेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट की बात कर लेते हैं तो चार पॉइंट दो सात परसेंट होता है, और खनिज पदार्थ की बात कर लेते हैं तो जीरो पॉइंट आठ छह परसेंट जो अपनी बकरी होती है उसके दूध में खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। तो अच्छी तरीके से बता सकते हैं, टेबल को आपको अच्छी तरीके से समझना जरूरी है। एवरेज आपको पता होना चाहिए कि लगभग अस्सी परसेंट तो क्या पाया जा रहा है, लगभग सभी में जल पाया जा रहा है। आठ से नौ परसेंट अपन बात कर लेते हैं तो एसएनएफ होता है, ठीक है। एसएनएफ अपन बता सकते हैं कि नौ परसेंट के लगभग भैंस के दूध में और आठ परसेंट के आसपास, आठ पॉइंट पांच परसेंट के आसपास गाय के दूध में पाया जाता है, ठीक है। वसा अपन ने बताई दी कि अगर भैंस होगी तो छह और सात के बीच में होगी और गाय होगी तो तीन से चार के बीच में होगी। क्लियर बता सकते हैं। प्रोटीन भी अपन बता सकते हैं, चार तीन से लेकर पांच परसेंट के बीच में प्रोटीन होती है। कार्बोहाइड्रेट भी अपन बता सकते हैं, चार से पांच परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है। और अपन ने खनिज पदार्थ बताई दिए कि भैया एक परसेंट से भी कम क्या पाए जाते हैं दूध में खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। तो एवरेज आपको हर चीज का पता होना चाहिए। एवरेज अगर आपको पता है तो आप अच्छी तरीके से उसको बता सकते हो। क्लियर। तो टेबल को आपको अच्छी तरीके से देखना है। नेक्स्ट मैं बात कर लेता हूं, देखो ऊंटनी के दूध की। ऊंटनी के दूध में जल पाया जाता है भैया सत्यासी पॉइंट इकसठ परसेंट। कुल ठोस पदार्थ की बात कर लेते हैं तो बारह पॉइंट उनचालीस परसेंट। एस एन एफ की बात कर लेते हैं तो सात पॉइंट जीरो एक परसेंट। वसा की बात करें ऊंटनी के दूध में तो पांच पॉइंट तीन आठ परसेंट पाई जाती है। और प्रोटीन की बात कर लेते हैं तो दो पॉइंट नौ आठ परसेंट उसमें प्रोटीन होती है। कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो तीन पॉइंट दो छह परसेंट क्या पाया जाता है भैया ऊंटनी के दूध में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। फिर बात कर लेते हैं खनिज पदार्थ तो जीरो पॉइंट सात जीरो परसेंट क्या पाए जाते हैं भैया खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। ह्यूमन की बात कर लेते हैं मनुष्य, तो मनुष्य के दूध में सत्यासी पॉइंट तैंतालीस परसेंट तो क्या होता है भैया जल होता है, बारह पॉइंट सत्तावन परसेंट उसमें कुल ठोस पदार्थ होता है। एसएनएफ की बात करें तो उसमें आठ पॉइंट आठ दो परसेंट क्या होता है उसमें एसएनएफ होता है। वसा की बात करें तो तीन पॉइंट पिछहत्तर परसेंट वसा होती है। प्रोटीन की बात करें तो एक पॉइंट छह तीन परसेंट उसमें प्रोटीन पाई जाती है। हाँ, उसमें सबसे ज्यादा पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट, मीठा दूध होता है, लैक्टोज शर्करा उसमें सबसे ज्यादा पाई जाती है और वो होती है छह पॉइंट नौ आठ परसेंट होती है। उसके बाद बात कर लेते हैं तो उसमें खनिज पदार्थ तो बहुत ही कम होते हैं, जीरो पॉइंट टू वन परसेंट क्या पाए जाते हैं मिनरल्स पाए जाते हैं। किसके दूध में? मानव के दूध में। ओके, तो अपन बता सकते हैं दूध का संगठन, दूध में क्या क्या पाया जाता है और किसके दूध में कितना परसेंट होता है, ये सारी चीजें अपन बता सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट मैं बात करता हूं, देखिएगा दूध के भौतिक गुणों की बात कर लेते हैं, दूध के भौतिक गुणों की बात कर लेते हैं तो दूध में अम्लता की बात कर लेते हैं तो 0.14 से 0.116% दूध में अम्लता पाई जाती है। दूध में लैक्टिक अम्ल होता है 0.10%, 0.10% तो क्या होता है, दूध में लैक्टिक अम्ल होता है। दूध के पीएच मान की बात कर लेते हैं तो 6.4 से 6.7 हल्का अम्लीय। अगर कृत्रिम दूध हो तो उसका पीएच क्या होता है, हल्का क्षारीय होता है। ये अपन ने अच्छी तरीके से बता दिया। ताजे दूध का पीएच मान 6.7% होता है। दूध की विद्युत संचालकता होती है 0.005 महोज होती है, ठीक है, महोज एक यूनिट होती है, ठीक है, इसकी विद्युत चालकता की। दूध का जमाव या हिमांक बिंदु, ठीक है, दूध जमना कब शुरू होता है तो माइनस जीरो पॉइंट पांच दो डिग्री सेंटीग्रेड से जीरो माइनस जीरो पॉइंट पांच छह डिग्री सेंटीग्रेड पे दूध जमना शुरू हो जाता है। जल की बात कर लेते हैं तो हिमांक बर्फ जमना शुरू हो जाती है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज का। फिर बात कर लेते हैं दूध का गाढ़ापन, विस्कोसिटी की बात कर लेते हैं तो 1.5 से 2.0 सेंटीपाइज क्या होती है, दूध का गाढ़ापन होता है। सेंटीपाइज एक यूनिट होती है, ठीक है। दूध का अपवर्तनांक की बात कर लेते हैं तो 1.3440 से 1.3480 होता है, जबकि पानी का कितना होता है भैया, माइनस एक पॉइंट तीन तीन होता है, ठीक है। दूध का और पानी के में कोई ज्यादा चेंजेस नहीं आता है। दूध सिराओं में होता है, ये क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया भी है और मैंने पहले भी बता दिया था आपको। दूध सिराओं में रक्त पाया जाता है, कभी दूध नहीं पाया जाता। दूध केवल दुग्ध नलिकाओं में पाया जाता है। अगर सिराएं पूछ लिया जाए तो उनमें ब्लड ही पाया जाता है, और अगर नलिकाएं पूछ ले तो आपको क्या बताना है भैया, उसमें दूध पाया जाता है। और दूध का निर्माण कहाँ होता है ये भी अपन ने अच्छी तरीके से बता दिया था। एल्बुलाई में निर्माण होता है जो कुपिकाएं होती है, और जो लोब लोब्यूल पाया जाता है, लोब्यूल में खूब सारी क्या होती है, एल्बुलाई होती है या कुपिकाएं होती है, उनमें दूध का निर्माण होता है। तो दुग्ध सिराओं में तो रक्त ही पाया जाता है और दुग्ध नलिकाओं में दूध पाया जाता है, बताया जा सकता है अच्छी तरीके से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूध का उबाल बिंदु तो 101 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर दूध उबलने लग जाता है भैया। दूध स्राव सरण Milk सेक्रेशन हेतु उत्तरदायी हार्मोन प्रोलैक्टिन होता है। देखो Milk सेक्रे, अपन सेक्रेशन की बात कर लेते हैं, दूध श्रावण की बात कर लेते हैं, सरण की बात कर लेते हैं उसके लिए, और दूध को उतारने के लिए, पाउसने के लिए, ठीक है, उसके लिए ऑक्सीटोसिन जिम्मेदार होता है। तो दूध उतार, अपन बात कर लेते हैं दूध स्राव या सरण के लिए, Milk सेक्रेशन के लिए तो कौन सा हो जाएगा भैया, प्रोलैक्टिन। और दूध उतारने या पाउसने, Milk let down के लिए कौन सा हो जाएगा, ऑक्सीटोसिन हार्मोन। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों आपको पूछे जा सकते हैं, इनको इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा और भैया अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। अगर दूध श्रावण के लिए आपको पूछे तो प्रोलैक्टिन, और दूध उतारने के लिए आपको पूछे तो कौन सा आ जाएगा आपके, ऑक्सीटोसिन आ जाएगा। ऑक्सीटोसिन का स्राव पश्चिम पीयूष ग्रंथि पिट्यूटराइन जो ग्लैंड होती है उसके द्वारा किया जाता है। पिट्यूटराइन ग्लैंड के द्वारा ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज किया जाता है जो पशु को पाउसने के लिए प्रेरित करता है। ओके, हाँ, दूध में गर्मियों के दिन में कॉलिफॉर्म बैक्टीरिया पैदा होकर आंतों में गैस बनाते हैं। दूध में जब गर्मियों के दिनों में कॉलिफॉर्म बैक्टीरिया पैदा होकर आंतों में क्या बना देते हैं भैया? गैस बना देते हैं। ऑक्सीटोसिन का स्राव पांच से सात मिनट तक होता है, जब तक अपन फटाफट क्या कर लेते हैं, दूध निकाल लेते हैं। दूध चढ़ाने हेतु अयन में रोकने हेतु होल्डिंग कर लिए, अगर दूध को आपको चढ़ाना है तो उसके लिए उत्तरदायी जो हार्मोन होता है वो एड्रीनलिन होता है। कौन सा होता है भैया? एड्रीनलिन होता है। एड्रीनलिन का जो स्राव होता है वो एड्रीनलिन ग्रंथि, एड्रीनलिन जो ग्लैंड होती है या अधिवृक्क ग्रंथि होती है उसके द्वारा किया जाता है, बताया जा सकता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूं, देखिएगा गाय व भैंस में दूध बाईं ओर बैठकर निकालते हैं। आपको पूछा जा सकता है क्वेश्चन, गाय भैंस में दूध किस तरफ बैठकर निकाला जाता है? तो बाईं ओर बैठकर निकाला जाता है। दूध जनित बीमारियां टीबी, ठीक है, आंत्र ज्वर, हैजा और अतिसार, और इसके अलावा सबसे ज्यादा जो होता है वो मैस्टाइटिस, अपना थनैला हो जाता है। क्लियर। सबसे अधिक पानी की मात्रा बकरी के दूध में पाई जाती है, बिल्कुल सही है। नेशनल Milk डे 26 नवंबर को मनाया जाता है भैया। ओके, विश्व दुग्ध दिवस एक जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? विश्व दुग्ध दिवस अपने एक जून को मनाया जाता है। दूध के प्रकार, पूर्ण दूध अपन बात कर लेते हैं, दूध कितने प्रकार का होता है, दूध के बारे में अपन को पढ़ना जरूरी है। पहला होता है अपना पूर्ण दूध या संपूर्ण दूध, होल Milk. स्वस्थ पशु से प्राप्त दूध जिसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाता उसको अपन क्या बोलते हैं? वॉल Milk बोलते हैं। पशु से प्राप्त किया जाने वाला जो दूध जिसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया जाता, देखो डायरेक्ट दूध निकाला और अपन ने यहाँ पे ले लिया, वो दूध जिसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता उसको वॉल Milk या पूर्ण दूध या संपूर्ण दूध बोला जाता है। दूसरे दूध की अपन बात कर लेते हैं, पहले इसकी बात कर लेते हैं। गाय के पूर्ण दूध में वसा तीन पॉइंट पांच प्रतिशत और एस एन एफ आठ पॉइंट पांच परसेंट, भैंस के पूर्ण दूध में वसा छह प्रतिशत और एस एन एफ नौ प्रतिशत, ये अपन ने शुरुआत शुरुआत में ही पढ़ लिया था। आगे अपन बात करते हैं मानकीकृत दूध या स्टैंडर्डाइज्ड Milk की बात कर लेते हैं। वह दूध जिसमें वसा तथा एस एन एफ की मात्रा दूध से क्रीम निकालकर या सेपरेटा मिलाकर दूध में न्यूनतम वसा चार पॉइंट पांच प्रतिशत तथा एस एन एफ आठ पॉइंट पांच प्रतिशत रखी जाती है। वही इस समय से क्रीम निकाल ली जाती है, क्रीम निकालने के बाद एस एन एफ और फैट की मात्रा को एक इक्वल फॉर्मेशन में ले लिया जाता है। जैसे वसा उसमें चार पॉइंट पांच परसेंट रखी जाती है और उसमें एस एन एफ की बात करें तो आठ पॉइंट पांच रखी जाती है, उसको क्या बोला जाता है? स्टैंडर्डाइज Milk बोला जाता है। ओके, ये देखो आपको अच्छी तरीके से दिखाया जा सकता है, स्टैंडर्डाइज Milk ऐसा आता है। ओके, चलो आगे अपन बात करते हैं, देखिएगा टॉन्ड Milk, इसमें तो कुछ भी नहीं पाया जाता, इसमें से तो सब कुछ निकाल लिया जाता है और ना ये जमने के लायक होता है, ठीक है, इसका दही कभी नहीं बनता है। पूर्ण दूध में पानी तथा सेपरेटा दूध के पाउडर को मिलाकर तैयार किया जाता है, जिसमें वसा तीन प्रतिशत व एस एन एफ आठ पॉइंट पांच प्रतिशत रखा जाता है। उसको अपन क्या बोलते हैं, टॉन्ड Milk बोलते हैं। देखो आपको यहाँ पे दे रखा है तीन परसेंट फैट दे रखा है और आठ पॉइंट पांच परसेंट उसमें एस एन एफ दे रखा है, ठीक है, बता सकते हो आराम से टॉन्ड Milk. आगे अपन बात करते हैं, देखिएगा डबल टॉन्ड Milk, पूर्ण दूध में पानी तथा सेपरेटा के पाउडर मिलाकर तैयार किया गया Milk, जिसमें वसा इसमें और कम कर दी जाती है, कितनी कर दी जाती है, डेढ़ परसेंट, और इसमें एस एन एफ बढ़ा दिया जाता है, नौ परसेंट कर दिया जाता है। उस दूध को अपन क्या बोलते हैं भैया, डबल टोन्ड Milk बोलते हैं। कुछ भी लाइक नहीं छोड़ा जाता, बराबर पानी के समान सा दूध रह जाता है। ओके, आगे अपन बात करते हैं पुनः रचित दूध, रिकॉन्स्टिट्यूट Milk की बात कर लेते हैं। रिकॉन्स्टिट्यूट Milk की बात कर लेते हैं तो वह दूध जो पाउडर को पानी में घोलकर दूध बनाया जाता है, जो Milk पाउडर होता है उसको पानी में घोलकर पुनः जो वापस से दूध बनाया जाता है उसको क्या बोला जाएगा, रिकॉन्स्टिट्यूट Milk बोला जाता है। लगभग एक भाग दूध पाउडर में सात से आठ भाग पानी के होते हैं। एक भाग दूध पाउडर में सात से आठ भाग क्या मिलाए जाते हैं, अगर आप एक चम्मच किसकी मिला रहे हो भैया, इसकी पाउडर की मिला रहे हो तो उसमें सात से आठ चम्मच क्या हो जाएगी, अपने पानी की हो जाएगी। क्लियर, अपन अच्छी तरीके से बता सकते हैं। पुनः संयोजित रिकॉम्बिनेंट, वो अब आ जाता है रिकॉम्बिनेंट Milk, वह दूध जो बटर ऑयल, सेपरेटा दूध पाउडर तथा पानी की निश्चित मात्राओं को मिलाकर तैयार किया जाता है, जिसमें वसा की न्यूनतम मात्रा तीन प्रतिशत और वसा sorry S N F solid not fat आठ पॉइंट पांच प्रतिशत रखा जाता है। उस दूध को क्या बोला जाता है, रिकॉम्बिनेंट दूध बोला जाता है। अच्छी तरीके से बताया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे अपन बात करते हैं पूरित दूध, फाइल्ड Milk. पूर्ण दूध में से वसा को निकालकर उसके स्थान पर वनस्पति वसा को स्थापित कर दिया जाता है तो इसे पूरित दूध कहा जाता है। फाइल्ड Milk कौन सा कहा जाएगा, उसमें से नेचुरल जो फैट था उसको निकाल लिया जाता है और उसमें आर्टिफिशियल क्या डाल दी जाती है, वसा डाल दी जाती है, वनस्पति वसा या घी डाल दिया जाता है, उसको अपन क्या कह देंगे भैया, पूरित दूध कहा जाता है। अच्छे तरीके से बताया जा सकता है। चलो तो ये अपन ने दूध के बारे में अच्छी तरीके से चर्चा कर ली। पूरे दूध के बारे में अपन अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि दूध क्या होता है, कितने प्रकार का होता है और इसमें कौन-कौन से अवयव पाए जाते हैं। तो जो भी अपने साथी है उन सभी साथियों को शेयर करना जरूर ना भूलिएगा, उन सभी को शेयर कीजिएगा ताकि वो सारे साथी भी क्लास से जुड़ सके। नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें अपन खीस के बारे में और दूध के जो अन्य उत्पाद है उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो लगातार आप मिशन ज्ञान के साथ जुड़े रहिएगा। इसी जोश और जुनून के साथ कल फिर मिलेंगे, तब तक धन्यवाद।